फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस प्रकार का एक ब्यूटीफुल सा ब्लॉग वेबसाइट क्रिएट करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, इस वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए फ्री प्लगइन और फ्री थीम का यूज किया गया है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप इस वेबसाइट में देख पा रहे हैं, कुछ इस प्रकार की वेबसाइट, ब्लॉग वेबसाइट हम क्रिएट करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, हमने इस वेबसाइट में सबसे पहले फीचर्ड पोस्ट का एक सेक्शन क्रिएट किया है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो भी आपके ब्लॉग पर लेटेस्ट पोस्ट होंगी उसका सेक्शन यहाँ पर ऐड किया गया है। नीचे यदि आप आएंगे तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज कुछ पोस्ट यहाँ पर ऐड की गई हैं, मतलब कि कुछ कैटेगरी यहाँ पर ऐड की गई हैं। तो हम आज की इस वीडियो में इसी प्रकार का एक ब्यूटीफुल सा ब्लॉग वेबसाइट क्रिएट करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, यदि सिंगल कैटेगरी पर हम क्लिक करते हैं तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, सिंगल कैटेगरी पेज कुछ इस प्रकार से डिजाइन किया गया है। यहाँ पर कैटेगरी का डिस्क्रिप्शन दिया होगा, साथ ही साथ यहाँ पर जो भी पोस्ट होंगी इस कैटेगरी से रिलेटिव वे सारी यहाँ पर शो होंगी। यहाँ पर यदि आप साइड बार में देखें तो अबाउट अस का एक सेक्शन बनाया गया है, फिर सर्च के लिए एक सेक्शन बनाया गया है। जो भी आपके ब्लॉग पर कैटेगरी हैं वह आपको यहाँ पर शो होंगी। जो भी टैग्स आपने यूज किए हैं अपने ब्लॉग पर वो कुछ इस प्रकार से आपको शो होंगे। फ्रेंड्स, ये एक मोबाइल फ्रेंडली ब्लॉग है। जैसे कि यदि आप इसको चाहें मोबाइल व्यू देखना तो कुछ इस प्रकार से आप देख पाएंगे। ये मोबाइल पर भी काफ़ी ब्यूटीफुल सा लग रहा है। यदि किसी सिंगल पोस्ट पर हम क्लिक करते हैं तो एक सिंगल पोस्ट कुछ इस प्रकार से पढ़ने योग्य पोस्ट यहाँ पर शो होगी। कोई भी यदि आपकी वेबसाइट पर आता है तो वह बड़े ही आसानी से कोई भी पोस्ट को रीड कर सकता है। ये एक मोबाइल फ्रेंडली और यूज़र फ्रेंडली हमने डिजाइन किया है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी प्रकार का डिजाइन क्रिएट करना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप भी इसी प्रकार का एक ब्लॉग न्यूज वेबसाइट क्रिएट करना सीखना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो पर आप अंत तक बने रहें। फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट तरीके से सिखाऊंगा इस प्रकार की वेबसाइट को किस प्रकार से डिजाइन किया जाता है। फ्रेंड्स, इस प्रकार के डिजाइन को क्रिएट करने के लिए जिन जिन चीज़ों की भी रिक्वायरमेंट रहेगी उन सभी को हम आगे इस वीडियो में देखते रहेंगे। जैसे जैसे जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट रहेगी उसको हम यूज कर लेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये वेबसाइट एक फ्री थीम और फ्री प्लगइन की मदद से क्रिएट की गई है। इसमें हमने generatepress theme का यूज किया है और जनरेट ब्लॉग जो फ्री प्लगइन है उसका यूज किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, सीख लेते हैं कि हम इस प्रकार की ब्लॉग वेबसाइट किस प्रकार से क्रिएट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड को लॉगिन कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, हम अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड को सक्सेसफुली लॉगिन कर पाए हैं। यहाँ पर जब आप फर्स्ट टाइम वर्डप्रेस लॉगिन करते हैं तब इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। यहाँ पर सबसे पहले हम वर्डप्रेस की कुछ सेटिंग्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर स्क्रीन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इन सभी को अनटिक कर देंगे। उसके बाद स्क्रीन ऑप्शन पर फिर से क्लिक करेंगे तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे आपके वर्डप्रेस का जो डैशबोर्ड है कुछ इस प्रकार से दिखने लगा है। फ्रेंड्स, जब हम फर्स्ट टाइम वर्डप्रेस को इंस्टॉल करते हैं तो काफ़ी सारे प्लगइन और पेजेस वर्डप्रेस की तरफ से ऑटोमेटिकली ऐड हुए मिलते हैं। तो सबसे पहले हम उन सभी को रिमूव करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पोस्ट के सेक्शन में आएंगे, ऑल पोस्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी पहले से ये पोस्ट दी हुई है इसको टिक करेंगे, बल्क एक्शन पर क्लिक करेंगे, मूव टू ट्रैश पर क्लिक करेंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर ट्रैश वाले ऑप्शन से भी इसको हमको रिमूव करना है तो यहाँ से भी इसको हम डिलीट कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आएंगे कैटेगरीज के सेक्शन में, तो जो भी यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट कैटेगरी दी हुई है इसको यदि आप चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। उसके बाद टैग्स के सेक्शन में चेक कर लेंगे कि कुछ है या नहीं, इसमें नहीं है। उसके बाद यहाँ पर पेजेस में आएंगे तो यहाँ पर कुछ पेजेस दिए होंगे, इसको आपको यहाँ से डिलीट कर लेना है, परमानेंटली डिलीट कर लेना है। फिर उसके बाद यहाँ से ट्रास में से भी इसको डिलीट कर देना है परमानेंटली। फिर उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको प्लगइन्स के सेक्शन में आना है, इंस्टॉल प्लगइन्स पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो भी ये प्लगइन दिए हुए हैं इन सभी को आपको सबसे पहले डीएक्टिवेट कर लेना है। तो यहाँ पर जिन जिन प्लगइन की रिक्वायरमेंट नहीं है हम उन सभी को डीएक्टिवेट कर लेते हैं। जो भी प्लगइन आपको डीएक्टिवेट करना है उसको टिक करेंगे, फिर उसके बाद बल्क एक्शन पर क्लिक करेंगे, डीएक्टिवेट को चूज करेंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इनको डिलीट करने के लिए आपको सेलेक्ट कर लेना है इन सभी को जिनको आप डिलीट करना चाहते हैं। बल्क एक्शन पर क्लिक करेंगे, डिलीट को चूज करेंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर हमने केवल दो प्लगइन रहने दिए हैं, लाइट स्पीड कैच वाला और डब्ल्यू पी फॉर्म लाइट वाला। इनकी हमको रिक्वायरमेंट रहेगी तो इसलिए हम इनको रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स में आएंगे, परमालिंक पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर by default custom structure select हुआ होगा, आपको पोस्ट नेम को चूज कर लेना है और सेव चेंजेस पर क्लिक कर लेना है। अभी फ्रेंड्स यदि आप अपनी वेबसाइट को विजिट करके देखेंगे तो आपकी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से दिख रही होगी, लेकिन हमको इस वेबसाइट को कुछ इस प्रकार से डिजाइन करना है। अभी फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अपीयरेंस पर क्लिक कर लेना है, थीम्स को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऐड न्यू पर क्लिक कर लेना है। ऐड न्यू पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे थीम्स आपको मिल जाएंगे। हमको यहाँ पर सर्च थीम के सेक्शन में क्लिक कर लेना है, generatepress लिखकर सर्च कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर generatepress का जो थीम है वह आ जाएगा। आपको इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्टिवेट वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। अभी फ्रेंड्स हमारी वेबसाइट पर generatepress theme successfully install हो चुका है। बाकी के जो थीम्स हैं यहाँ पर इन सभी को हमको डिलीट कर लेना है। तो इसके लिए हमको इसको चूज करना है, डिलीट पर क्लिक कर लेना है, ओके पर क्लिक कर लेना है। इसी प्रकार से हमको इन सभी को डिलीट कर लेना है। हमको केवल यहाँ पर वही थीम रहने देना है जो थीम हम यूज कर रहे हैं। उसके बाद अभी हमको कुछ प्लगइन की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो उन प्लगइन को भी हम इंस्टॉल कर लेते हैं। प्लगइन्स पर क्लिक करेंगे, ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्च प्लगइन के सेक्शन में लिखकर सर्च करना है स्निपेट्स। इस प्लगइन को हमको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स हमको एक प्लगइन की और रिक्वायरमेंट रहेगी डब्ल्यू पी फॉर्म नाम से। तो फ्रेंड्स ये प्लगइन हमारे वर्डप्रेस में ऑलरेडी इंस्टॉल है। उसके बाद हमको एक प्लगइन की और रिक्वायरमेंट रहेगी generatepress blog. Friends generate blog plugin एक generatepress का ही प्लगइन है। फ्रेंड्स इस प्लगइन की मदद से हम काफ़ी अच्छे डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारी इनबिल्ड टेम्पलेट मिल जाती हैं। तो हमको यहाँ पर सिंपली इंस्टॉल नो वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद एक्टिवेट वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉल प्लगइन के सेक्शन में आना है। जो भी प्लगइन हमने इंस्टॉल किए थे उन सभी को हमको एक्टिवेट कर लेना है। तो ये सभी प्लगइन यहाँ पर एक्टिवेट हो चुके हैं। अभी फ्रेंड्स यहाँ पर हमको कुछ कंटेंट और कैटेगरी टैग ऐड करने हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले पोस्ट के सेक्शन में आएंगे, कैटेगरी के सेक्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हमको कुछ कैटेगरी क्रिएट कर लेनी है। तो यहाँ पे हम फटाफट से यहीं से कुछ कैटेगरी ले लेते हैं। एक इस कैटेगरी को भी हम एडिट कर लेंगे, इसके बायो में भी हम कुछ टैग्स दे देंगे। तो इस प्रकार से आपको कुछ कैटेगरी क्रिएट कर लेनी है। तो मैं फटाफट से कुछ कैटेगरी यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ टैग्स यहाँ पर ऐड कर लेने हैं, तो मैं टैग ऐड कर लेता हूँ। टैग ऐड करने के लिए आपको टैग पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर कुछ टैग आपको अपने ब्लॉग के रिलेटिव ऐड कर लेने हैं। तो टैग ऐड करने के लिए यहाँ पर नेम दे देंगे टैग का, फिर स्लग में आप वही नेम ऐड कर देंगे और यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन आप दे देंगे, फिर ऐड न्यू टैग पर क्लिक कर लेंगे। इसी प्रकार से आपको कुछ टैग यहाँ पर ऐड कर लेने हैं। तो मैं फटाफट से कुछ टैग ऐड कर लेता हूँ। Category tag and content add करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ पोस्ट ऐड कर लेनी है। पोस्ट ऐड करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर पोस्ट ऐड न्यू का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पोस्ट का टाइटल दे देना है। तो मैं यहाँ से एक पोस्ट कॉपी कर लेता हूँ। टाइटल यहाँ पर इस प्रकार से आपको ऐड कर देना है और जो भी आप कंटेंट अपनी पोस्ट में डालना चाहते हैं वो आप टाइप कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर समय बचाने के लिए इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर पोस्ट के सेक्शन में आएंगे और यहाँ से आपको अपने पोस्ट की कैटेगरी को चूज़ कर लेना है। तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पर सारी कैटेगरी को ऐड कर लेता हूँ। अभी आपने जो भी टैग अपने साइट पे ऐड किए हुए हैं उनको आप यहाँ पर ऐड कर लेंगे। इस प्रकार से फीचर्ड इमेज ऐड कर देंगे। फीचर्ड इमेज ऐड करने के लिए फ्रेंड्स आप अपने ब्लॉग वेबसाइट पर जितने भी इमेजेस का प्रयोग करें उन सभी का साइज सेम होना चाहिए फीचर्ड इमेज का। उसके बाद ये सारी पोस्ट जब आप लिखकर रेडी कर लेंगे तो आपको यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक कर लेना है। इसी प्रकार से आपको 10-12 पोस्ट अपने ब्लॉग पर ऐड कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर फटाफट से कुछ पोस्ट ऐड कर लेता हूँ। पोस्ट ऐड करने के बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इम्पोर्टेंट पेजेस अपने ब्लॉग पर ऐड करने होंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पेजेस के सेक्शन में आना है, ऐड न्यू पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर कुछ पेज आपको क्रिएट कर लेने हैं। तो मैं यहाँ पर कुछ पेज क्रिएट कर लेता हूँ। इस प्रकार से आपको कुछ पेज क्रिएट करने के बाद एक पेज और आपको क्रिएट करना है होम नेम से। तो आपको ऐड न्यू पर क्लिक कर लेना है, होम पेज को क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और साइड बार लेआउट में आपको नो साइड बार चूज कर लेना है। उसके बाद कंटेंट कंटेनर को आपको फुल विड्थ कर लेना है, डिसेबल एलिमेंट्स को आपको टिक कर लेना है और उसके बाद पब्लिश पर क्लिक कर लेना है। फिर से एक बार पब्लिश पर क्लिक कर लेना है। अभी उसके बाद फ्रेंड्स आपको पेजेस क्रिएट करने के बाद साइड बार विजिट को क्रिएट करना है। इससे पहले हम अपनी वेबसाइट को एक बार विजिट करके देख लेते हैं कि किस प्रकार से अभी हमारी वेबसाइट दिख रही है। तो फ्रेंड्स हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से अभी देखने को मिल रही है। अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर साइड बार को भी चेंज करना है। तो उसके लिए अभी हमको क्या करना होगा, वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आना है, अपीयरेंस पर क्लिक कर लेना है, विजिट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर राइट साइड बार जो आपको लिखा हुआ शो हो रहा है इसमें आपको चेंजेस करने हैं। तो उससे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर थ्री लाइन पर आपको क्लिक कर लेना है, राइट साइड बार को चूज कर लेना है और यहाँ पर जो भी ये ऑलरेडी दिया हुआ है इस सभी को आपको रिमूव कर देना है। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पर आपका राइट साइड बार ब्लैंक हो गया है। अभी आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको ग्रुप को सर्च कर लेना है। ग्रुप को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले को चूज कर लेना है। उसके बाद प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से आपको हेडिंग को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर लिख देना है अबाउट अस। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे आना है, एडवांस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद एडिशनल सीएसएस क्लासेस में आपको विजिट डैश टाइटल लिख लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ग्रुप पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको इमेज को चूज कर लेना है। अपलोड इमेज पर क्लिक कर लेना है और जहाँ पर भी आपने अपना लोगो वगैरह डाल रखा है तो उसको आप यहाँ से चूज कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर ये वाला फोटो ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इमेज साइज पर क्लिक कर लेना है। लार्ज यहाँ पर ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हुआ मिलेगा, आपको यहाँ से थंबनेल को चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसको अलाइन सेंटर कर लेना है। यदि आपको इसको राउंडेड करना है तो आप यहाँ पर राउंडेड पर क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से आपका इमेज राउंडेड हो जाएगा। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर ग्रुप पर क्लिक कर लेना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ से आपको पैराग्राफ को चूज कर लेना है। अभी यहाँ पर आप अपने बारे में कुछ लिख सकते हैं, तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लाकर इसको पेस्ट कर देता हूँ। इसका अलाइन भी आपको सेंटर कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको फिर से यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है, ग्रुप को चूज कर लेना है और ये जो आपको फर्स्ट वाला दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर लेना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और इस बार आपको सर्च करना है सर्च। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है, ग्रुप को चूज कर लेना है, फर्स्ट वाले को चूज कर लेना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से हेडिंग को चूज कर लेना है और यहाँ पर लिख देना है आपको कैटेगरीज। उसके बाद यहाँ पर नीचे आना है, एडवांस पर क्लिक कर लेना है, एडिशनल सीएसएस क्लासेस में आपको विजिट डैश टाइटल ऐड कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ग्रुप वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको कैटेगरी लिस्ट चूज कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है, ग्रुप को चूज कर लेना है, फर्स्ट वाले को चूज कर लेना है। अभी इस बार आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करके हेडिंग को चूज कर लेना है और यहाँ पर आपको टैग्स लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, एडवांस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एडिशनल सीएसएस में आपको विजिट डैश टाइटल लिख लेना है। फिर से आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको टैग्स को चूज कर लेना है, टैग क्लाउड को। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपडेट वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। यदि अभी आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से साइड बार शो होगा। अभी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कुछ सीएसएस कोड ऐड करने हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले NET solution Hindi dot com website पर आ जाना है। यहाँ पर आपको एक पोस्ट देखने को मिलेगी, build custom home page step by step, build website with CSS code complete customization. ये पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से सिंपली क्लिक करके आप इस पोस्ट पर आ जाएंगे। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये पोस्ट देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स ये पोस्ट एक प्रोटेक्टेड पोस्ट है, इसके लिए आपको पासवर्ड की रिक्वायरमेंट रहेगी। आपको यहाँ पर पासवर्ड डालकर एंटर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये पोस्ट ओपन हो जाएगी। तो इसका पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आपको NeT Solution Hindi Website पर ही आना है और यहाँ पर वर्डप्रेस पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको वर्डप्रेस टेम्पलेट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जो भी ऐड यहाँ पर शो हो पहले आपको इसको कट कर लेनी है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारी टेम्पलेट्स देखने को मिलेंगी। यदि आप इन टेम्पलेट को बाय करके अपने ब्लॉग या फिर वेबसाइट में यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो ये mobile responsive blog and news website new template देखने को मिल रही है। आपको यहाँ पर बाय नो का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको मात्र एक सौ उनचास रुपये में ये फाइल मिलेगी। इस फाइल में आपको होम पेज का जो डिज़ाइन है उसका कोड मिलेगा, साथ ही साथ आपको जो भी सीएसएस कोड हैं वो सारे कुछ इसमें आपको देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ इस पोस्ट का लिंक भी आपको पासवर्ड के साथ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जैसे ही आप इसको बाय करेंगे तो एक जिप फाइल आपको देखने को मिलेगी। आपको इस जिप फाइल को सबसे पहले एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको कुछ इमेजेस देखने को मिलेंगे जो भी हमने अपनी ब्लॉग वेबसाइट को रेडी करने में फीचर्ड इमेज का यूज किया है, वह भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। साथ ही आपको एक रीड फर्स्ट this name से एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स मिलेगा, आपको इसको ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो इसमें उस पोस्ट का पासवर्ड दिया होगा, तो उस पासवर्ड को वहां पर आपको एंटर करना है। जैसे ही आप एंटर करेंगे तो वह पोस्ट कंप्लीटली ओपन हो जाएगी। पासवर्ड डालने के बाद जैसे ही आप एंटर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये पोस्ट कंप्लीटली ओपन हो गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे शुरू में ही यहाँ पर Custom CSS कोड दिया हुआ है, आपको सिंपली इसको कॉपी करना है। यहाँ से कॉपी पर क्लिक करके ये कंप्लीटली कॉपी हो जाएगा। अभी उसके बाद आपको क्या करना है, अपीयरेंस पर आना है, कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एडिशनल सीएसएस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर लाकर उस कोड को पेस्ट कर देना है। तो जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये डिजाइन कुछ इस प्रकार से चेंज हो गया है। कोड पेस्ट करने के बाद पब्लिश पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आ जाना है। यहाँ पर आपने जो एक प्लगइन डाउनलोड किया था स्निपेट्स, ऐड न्यू पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे तो इसी पोस्ट में यहाँ पर एक नीचे कोड दिया हुआ है, इस कोड को यहाँ से आपको कॉपी करना है और यहाँ पर लाकर इसको पेस्ट कर देना है। और ये कोड जो है आपके फुटर सेक्शन को चेंज करने वाला है। तो जो भी आप अपने फुटर में टेक्स्ट देना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप दे सकते हैं। सबसे पहले तो मैं इस कोड को डालने के बाद यहाँ पर इसको सेव करके आपको दिखाता हूँ। जैसे कि अभी हमारा जो फुटर सेक्शन है वह कुछ इस प्रकार से शो हो रहा है, लेकिन हम जब इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से अभी उस कोड की मदद से ये चेंज हो गया है। तो यहाँ पर यदि आप कोई भी टेक्स्ट चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर वर्डप्रेस साइट डेवलपमेंट की जगह पर आप कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सिंपली इस टेक्स्ट को चेंज कर देंगे। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ डेमो साइट और उसके बाद यहाँ पर सेव चेंजेस पर मैं क्लिक करूँगा। यदि मैं अभी अपने साइट को रिफ्रेश करके देखूंगा तो आप देखेंगे कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पर चेंज हो गया है। अभी फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अभी आपको लोगो और top menu and footer menu create करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आना है, अपीयरेंस पर क्लिक कर लेना है, कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है, साइट आइडेंटिटी पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर साइट का टाइटल दिया हुआ है और उसके नीचे टैगलाइन दी हुई है। तो यहाँ पर आप कोई भी अपने साइट का टैगलाइन दे सकते हैं। यहाँ पर हाइड साइट टाइटल को अनटिक कर देंगे, सेलेक्ट लोगो पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना लोगो चूज कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक लोगो बनाया हुआ है डेमो के लिए, लोगो अपलोड कर लेंगे, सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे, स्किप ग्रुपिंग को चूज करेंगे। उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको रेटिना लोगो पर टिक करना है और इसी लोगो को आपको चूज कर लेना है। यहाँ पर आपको लोगो की विड्थ 150 या 140 ऐड कर लेनी है और यहाँ से हाइड साइट टाइटल को टिक कर लेना है और हाइड साइट टैगलाइन को भी टिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक कर लेना है। आपको अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आ जाना है। अभी आपको प्राइमरी मेन्यू और फुटर मेन्यू क्रिएट करने हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपीयरेंस पर क्लिक करना है, मेन्यू पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो मेन्यू फर्स्ट दिया हुआ है यहाँ पर आप लिखेंगे प्राइमरी मेन्यू। उसके बाद क्रिएट मेन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, देखिए home, about, blog, plugin, speed और कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो उसी प्रकार से हम इसमें भी इसको ऐड कर लेंगे। यहाँ पर होम नेम से दो दिए हुए हैं, तो जो सबसे पहला है कस्टम लिंक वाला, इसको हम रिमूव कर देंगे और ये जो यहाँ पर दिया हुआ है इसको ऊपर लाकर यहाँ पर छोड़ देंगे। तो होम, अबाउट, ब्लॉग और उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी के सेक्शन में आएंगे, स्पीड को ले लेंगे और प्लगइन को हम ले लेंगे।
ऐड टू मेन्यू पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार से हम इनको ऐड कर लेंगे। यहाँ से प्राइवेसी पॉलिसी को रिमूव कर देंगे और उसके बाद टर्म्स को भी यहाँ से रिमूव कर देंगे। यहाँ पर प्राइमरी मेन्यू को चूज करेंगे और सेव मेन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अभी यदि हम अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से दिखेगी। यहाँ पर देखिए home, about, blog, plugin, speed और कॉन्टैक्ट। अभी ये तो हो गया हमारा जो प्राइमरी मेन्यू है। अभी हमको यहाँ पर फुटर मेन्यू भी क्रिएट करना है, तो उसके लिए हमको क्या करना होगा, यहाँ पर क्रिएट ए न्यू मेन्यू पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर फुटर मेन्यू टाइप कर देना है और क्रिएट न्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर पेजेस के सेक्शन में व्यू ऑल पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से privacy policy, terms and about को चूज कर लेना है और ऐड टू मेन्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद सेव मेन्यू पर क्लिक कर लेना है। तो यदि अभी आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो अभी आपको यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है। तो अभी आपको क्या करना होगा, अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आना है, विजिट्स पर क्लिक कर लेना है अपीयरेंस के सेक्शन में, और उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फुटर बार, आपको इसको चूज कर लेना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको नेव को चूज कर लेना है, नेविगेशन मेन्यू को, और उसके बाद यहाँ से आपको सेलेक्ट मेन्यू में फुटर मेन्यू को चूज कर लेना है, अपडेट पर क्लिक कर लेना है। यदि अभी आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आपका जो फुटर मेन्यू है वह ऐड हो चुका है। अभी आपको इसके लेआउट में कुछ कस्टमाइजेशन करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है, लेआउट को चूज कर लेना है और यहाँ से कंटेनर को चूज कर लेना है। कंटेनर यहाँ पर टेक्स्ट दिया हुआ है, आपको इसको बॉक्स चूज कर लेना है। उसके बाद बैक आ जाना है, हेडर में आना है और यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, नीचे आना है। प्राइमरी नेविगेशन में यहाँ पर आपको इनेबल नेविगेशन सर्च मॉडल को चूज कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सर्च का भी आइकन शो होने लगा है। उसके बाद यहाँ पर बैक आ जाना है और यहाँ पर साइड बार को चूज करना है। यहाँ पर आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। फुटर को चूज कर लेना है और यहाँ पर देखिए बाय डिफॉल्ट आपको तीन लिखा हुआ शो हो रहा है, तो आपको यहाँ पर जीरो को चूज कर लेना है और बैक टू टॉप बटन को आपको इनेबल कर देना है। मतलब कि यहाँ पर इस प्रकार से ये इनेबल हो गया है, मतलब कि कोई स्क्रॉल बैक टू टॉप जाना चाहे तो इस पर क्लिक करके जा सकता है। उसके बाद फिर से आपको बैक आ जाना है, ब्लॉग में आपको कुछ नहीं करना है। अभी यहाँ से आपको इसको पब्लिश कर लेना है, बैक आना है और अभी आपको यहाँ पर कलर के सेक्शन में आना है और यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नया कलर ऐड हो जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको इस पोस्ट पर आना है।
और इस पोस्ट में नीचे यदि आप आएंगे तो यहाँ पर बॉर्डर कलर दिया हुआ है, इसको आपको बॉर्डर को यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर लाकर इसको पेस्ट करना है और इसका जो कोड है वह इस प्रकार से कॉपी करना है और यहाँ पर लाकर इसके कलर कोड को भी पेस्ट कर देना है। तो अभी आप इसमें क्या डिफरेंस देखेंगे तो देखिए यहाँ पर एक बॉर्डर आ गया है, मतलब कि इन पोस्ट में और ये जो साइड बार दिया हुआ है इन सभी में एक बॉर्डर आ गया है। यदि मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से तो आप देखेंगे ये बॉर्डर एक ब्लैक कलर में आ गया है, लेकिन हमको यहाँ से बॉर्डर भी यदि हम हटा दें तो देखिए यहाँ से बॉर्डर ही हट गया है। तो हमको ये बॉर्डर ही ऐड करने के लिए यहाँ पर ओके करना है और उसके बाद ये जो कलर कोड है इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है और यहाँ पर हमको बॉर्डर टाइप कर देना है और उसके बाद यहाँ पर पब्लिश कर लेना है। तो अभी यदि हम अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रही है, जो कि हम काफ़ी क्लोज हो गए हैं अपनी जो इस वाली वेबसाइट के डिज़ाइन के करीब। उसके बाद फ्रेंड्स आपको फिर से कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है, टाइपोग्राफी को चूज कर लेना है। यहाँ पर आप विशेष रूप से ध्यान दें आपको यहाँ पर क्या-क्या करना है। ऐड फॉन्ट को चूज कर लेना है, सर्च फॉन्ट पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको सर्च करना है public sans. Public sans name से एक फॉन्ट को चूज कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको गूगल फॉन्ट डिस्प्ले में ऑटो है, आपको यहाँ पर स्वैप चूज कर लेना है। उसके बाद ऐड टाइपोग्राफी पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको बॉडी को चूज कर लेना है। बॉडी का जो फॉन्ट है वह पब्लिक सेंस हम रहने देंगे। नीचे आएंगे, फिर से ऐड टाइपोग्राफी को चूज कर लेना है और इस बार हमको यहाँ पर प्राइमरी नेविगेशन को चूज कर लेना है, प्राइमरी नेवी, और यहाँ पर फॉन्ट फैमिली को पब्लिक सेंस चूज कर लेना है और यहाँ से फॉन्ट विड्थ को हमको 600 चूज कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मेन्यू का जो फॉन्ट विड्थ है वह बोल्ड हो गया है कुछ। उसके बाद फिर से आपको ऐड टाइपोग्राफी पर क्लिक कर लेना है, सर्च एलिमेंट पर क्लिक कर लेना है। इस बार आपको कंटेंट के सेक्शन में ऑल हेडिंग को चूज कर लेना है, फॉन्ट फैमिली पब्लिक सेंस को चूज कर लेना है, फॉन्ट विड्थ को आपको 700 चूज कर लेना है और फॉन्ट साइज यहाँ पर आपको 25 रख लेना है या फिर आप अपनी इच्छा के अनुसार यहाँ पर रख सकते हैं। उसके बाद ऐड टाइपोग्राफी पर क्लिक कर लेना है। फिर से इस बार आपको विजिट टाइटल को चूज कर लेना है, फॉन्ट फैमिली को पब्लिक सेंस चूज कर लेना है और यहाँ से विड्थ को 600 कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक कर लेना है। तो यदि अभी आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो आपकी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखिए हेडिंग का जो साइज है वह भी चेंज हो चुका है और ये काफ़ी ब्यूटीफुल सा लग रहा है। अभी फ्रेंड्स हम ये चाहते हैं कि हमारा जो ये मेन्यू के आइटम हैं ये सभी अपर लेटर में आए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कस्टमाइज पर क्लिक करेंगे, टाइपोग्राफी पर आएंगे, प्राइमरी नेविगेशन को चूज करेंगे और यहाँ से हम टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को अपर केस चूज कर लेंगे। तो यहाँ पर ये सभी कैपिटल में हो जाएगा और यहाँ पर लेटर स्पेस में हम वन पिक्सल रख लेंगे और पब्लिश पर क्लिक कर लेंगे। अभी उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आना है, डब्ल्यू पी फॉर्म को चूज कर लेना है, यहाँ से ऐड न्यू को चूज कर लेना है और यहाँ से आपको एक कॉन्टैक्ट फॉर्म को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर सिंपल कॉन्टैक्ट फॉर्म को यूज टेम्पलेट पर क्लिक करके इसकी कुछ सेटिंग्स आप कर लेंगे। नेम पर क्लिक करेंगे, एडवांस पर क्लिक करेंगे, मीडियम की जगह पर लार्ज आप चूज करेंगे। उसी प्रकार से ईमेल पर क्लिक करेंगे, एडवांस पर क्लिक करेंगे, मीडियम की जगह पर लार्ज को चूज करेंगे, कमेंट और मैसेज को चूज करेंगे, एडवांस पर क्लिक करेंगे, मीडियम की जगह पर लार्ज को चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्रॉस के आइकन पर क्लिक करके इसको क्रॉस कर लेंगे। यहाँ से ये जो शॉर्ट कोड दिया हुआ है इसको आपको कॉपी करना है और पेजेस के सेक्शन में आना है, ऑल पेजेस पर क्लिक कर लेना है, कॉन्टैक्ट को जो पेज है इसको ओपन कर लेना है और यहाँ से आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करके शॉर्ट कोड को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर उस कोड को पेस्ट कर देना है और अपडेट पर क्लिक कर लेना है। यदि अभी आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट का जो पेज है इस प्रकार से यहाँ पर कॉन्टैक्ट फॉर्म भी ऐड हो चुका है। अभी फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपको ये जो फुटर सेक्शन दिख रहा है इसका हमको कलर चेंज करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमको यहाँ पर कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है, कलर के सेक्शन पर क्लिक कर लेना है, उसके बाद फुटर बार का जो सेक्शन है इसको चूज कर लेना है, यहाँ पर बैकग्राउंड वाइट है इसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से कोई अदर कलर मतलब कि यहाँ पर बेस टू वाला कलर मैं चूज कर लेता हूँ और उसके बाद पब्लिश पर क्लिक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यदि अभी आप अब देखेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से है, लेकिन यदि हम इसको रिफ्रेश कर दें तो इसका कलर देखिए कुछ इस प्रकार से चेंज हो चुका है। अभी फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी सारी सेटिंग कंप्लीट हो चुकी हैं। अभी हमको होम पेज को डिजाइन करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आएंगे, सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, रीडिंग के ऑप्शन को चूज करेंगे, यहाँ से ए स्टैटिक पेज को चूज करेंगे, होम पेज की जगह पर होम को सिलेक्ट करेंगे, पोस्ट पेज की जगह पर ब्लॉग को चूज करेंगे और सेव चेंजेस पर क्लिक कर लेंगे। यदि अभी हम अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ब्लैंक दिखेगी। वह क्यों दिख रही है? क्योंकि फ्रेंड्स हमने अभी कोई भी होम पेज क्रिएट नहीं किया है। तो होम पेज क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पर आएंगे, ऑल पेजेस पर क्लिक करेंगे, होम पेज को एडिट पर क्लिक करके ओपन कर लेंगे और अपनी उसी पोस्ट पर आएंगे जहां पर हमने वो पासवर्ड डालकर यहां पर इसको ओपन किया हुआ है। तो यहां पर देखिए सबसे पहले बैनर दिया हुआ है, बैनर डिस्प्ले फीचर्ड इमेज। तो इसके लिए ये जो कोड दिया हुआ है इसको आपको कॉपी करना है और यहाँ पर लाकर आपको राइट क्लिक करके पेस्ट अस प्लेन टेक्स्ट पर क्लिक करके इस प्रकार से ओपन कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक कर लेना है, कंटेनर पर क्लिक कर लेना है यहाँ पर। उसके बाद फिर से एक बार कंटेनर को चूज कर लेना है, यहाँ पर क्वेरी लूप पर टिक कर देना है और यहाँ पर आपको ऐड पैरामीटर को चूज कर लेना है, ओके पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टैक्सोनॉमी को चूज कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर फिर से आपको ओके करना है, टैग्स को चूज कर लेना है, सेलेक्ट आइटम पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ से आपको फीचर्ड को सर्च कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंटेनर पर क्लिक कर लेना है एक बार और फिर से यहाँ पर नीचे आके कोने में इससे नीचे माउस से क्लिक कर लेना है, ये कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसके सामने आपको ओके कर लेना है और उसी पोस्ट पर आना है। यहाँ पर नीचे आपको डिस्प्ले लेटेस्ट पोस्ट का कोड मिलेगा, आपको इसको कॉपी करना है यहाँ से और यहाँ पर लाकर इसको राइट क्लिक करके पेस्ट अस प्लेन टेक्स्ट पर क्लिक करके पेस्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंटेनर पर क्लिक कर लेना है, क्वेरी लूप को चूज कर लेना है। यहाँ पर जितनी भी आप पोस्ट दिखाना चाहते हैं वह दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट सिक्स पोस्ट ऐड हुई हुई हैं। यदि आप इनको कम करना चाहें तो कम कर सकते हैं, यहाँ से इसकी संख्या घटा देंगे या फिर बढ़ा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए व्यू ऑल का जो बटन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे और अपने ब्लॉग वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ से जो ब्लॉग का पेज दिया हुआ है इसका लिंक कॉपी करेंगे और यहाँ पर लाकर लिंक पर क्लिक करके पेस्ट कर देंगे इस प्रकार से। फिर उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर कंटेनर को चूज कर लेना है, ये पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। आपको फिर से यहाँ पर क्लिक करना है, इस प्रकार से आ जाएगा। आपको इसके सामने माउस से क्लिक कर लेना है और उसी पोस्ट पर आ जाना है। नीचे यदि आप आएंगे तो यहाँ पर display post grouped by category का कोड मिलेगा, इसको आपको कॉपी करना है और उसके बाद यहाँ पर लाकर इसको राइट क्लिक करके पेस्ट अस प्लेन पर क्लिक करके पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप जो भी कैटेगरी देना चाहें वह दे सकते हैं, जो भी आपने अपने ब्लॉग पर क्रिएट कर रखी हैं। तो मैं यहाँ पर न्यूज़ की कैटेगरी दे देता हूँ और व्यू ऑल पर क्लिक करके अपनी जो भी कैटेगरी है उसका लिंक भी मैं यहाँ से दे दूंगा। तो यहाँ से लिंक भी मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लाकर इसको पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हमको कंटेनर पर क्लिक रहने देना है और क्वेरी लूप पर टिक करना है और यहाँ से आपको ऐड पैरामीटर पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर आपको टेस्टिमोनीज पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको कैटेगरी को चूज़ कर लेना है और जिस भी कैटेगरी को आप रखना चाहें वह रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर न्यूज़ की कैटेगरी को रख लेता हूँ। यहाँ पर केवल दो ही पोस्ट मैंने लिखी हुई हैं न्यूज़ से रिलेटिव। यदि और भी पोस्ट होती तो यहाँ पर 300 होती। यदि आप इससे अधिक शो कराना चाहते हैं तो इससे अधिक भी शो करा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर न्यूज़ की कैटेगरी में जो हमने लिंक दे दिया है इस प्रकार से, और इसी प्रकार से यदि आप और भी कैटेगरी इसमें ऐड करना चाहते हैं तो इसी प्रकार से आप ऐड करेंगे। कंटेनर पर क्लिक करेंगे, प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लाकर उस कोड को पेस्ट कर देंगे। जो कैटेगरी के सेक्शन का कोड है उसको यहाँ पर लाकर पेस्ट कर देंगे। और यहाँ से जैसे कि मैं यहाँ पर कैटेगरी का नाम अलग दे देता हूँ, प्लगइन दे देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर प्लगइन्स का जो लिंक है उसको मैं यहाँ पर दे देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर क्वेरी पर क्लिक करेंगे, ऐड पैरामीटर पर क्लिक करेंगे, कैटेगरी को चूज करेंगे और यहाँ से हम अपनी प्लगइन की कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो इसी प्रकार से आप जितनी चाहें कैटेगरी इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद जब ये सारा कुछ आप कर लेंगे, सिंपली अपडेट पर क्लिक करेंगे। यदि अभी आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देखेंगे तो जैसे कि यहाँ पर ब्लैंक शो हो रहा था, अभी आपको होम पेज ब्लैंक शो नहीं होगा, आपका कुछ इस प्रकार से ये डिजाइन ऐड हो जाएगा। तो आप इस प्रकार से और भी काफ़ी सारी कैटेगरी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको केवल समझाने के लिए और दिखाने के लिए ही दो कैटेगरी मैंने ऐड की हैं। यदि मैं यहाँ पर देखिए लेटेस्ट फ्रॉम ब्लॉग पर क्लिक करूँगा व्यू ऑल पर, तो हम कहाँ पहुँचेंगे, ब्लॉग वाले पेज पर। और उसी प्रकार से यदि हम सिंगल कैटेगरी पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से, तो कैटेगरी वाले पेज पर आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमने कंप्लीट तरीके से सीख लिया है कि किस प्रकार से हमको एक न्यूज ब्लॉग वेबसाइट क्रिएट करनी होती है। तो आप अब तक यदि बने हुए हैं इस वीडियो पर, तो मैं समझता हूं कि आपको काफ़ी रिक्वायर्ड होगी इस प्रकार की वेबसाइट बनाने की। तो फ्रेंड्स, यदि आप भी इस प्रकार की वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो आप केवल एक सौ उनचास रुपये में इस वेबसाइट को बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, NET solution Hindi dot com website पर आना है। वर्डप्रेस का एक अलग से सेक्शन दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। वर्डप्रेस टेम्पलेट को चूज करना है। जैसे ही आप वर्डप्रेस टेम्पलेट को चूज करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी टेम्पलेट मिल जाएंगी जो भी हम अपनी वेबसाइटों में यूज करते हैं, टेम्पलेट, नई नई टेम्पलेट क्रिएट करते हैं, तो उनको आपको काफ़ी सस्ते में हम प्रोवाइड कर देते हैं। तो आप यहाँ से देखिए mobile responsive blog and news new website template को आप बाय कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दो सौ निन्यानवे रुपये का प्राइस है, लेकिन यदि आप अभी एक दो दिन के अंदर ही इसको परचेस करते हैं बाय now पर क्लिक करके, तो इसका प्राइस मात्र आपको एक सौ उनचास रुपये का पड़ेगा, जो कि काफ़ी सस्ता है, आपके एक बर्गर की कीमत के बराबर भी नहीं है। तो आप इसको बाय कर सकते हैं। इसको जैसे ही आप बाय करेंगे तो इसमें आपको एक जिप फाइल मिलेगा, आपको उस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको साइट का लोगो का एक डेमो मिलेगा, साथ ही आपको फर्स्ट रीड दिस का एक फाइल मिलेगा, इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको एक पोस्ट मिलेगी, उस पोस्ट का लिंक इसमें दिया होगा और साथ ही उसका पासवर्ड भी दिया होगा। तो जो हम पोस्ट ये यूज कर रहे थे ये कोड के लिए, तो इस पोस्ट का लिंक और पासवर्ड मिलेगा। चूँकि ये पोस्ट पासवर्ड प्रोटेक्टेड पोस्ट है तो यहाँ पर आपको सारे कोड मिल जाएंगे। जो भी रिक्वायरमेंट रहेगी आपको इस प्रकार की वेबसाइट क्रिएट करने में, वह सारी कुछ वहाँ पर दी हुई है। तो फ्रेंड्स, मैं समझता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी यूजफुल लगा होगा। इस प्रकार की वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है, तो आप वीडियो को लाइक करके हमको सपोर्ट करें और साथ ही साथ इसी प्रकार की और भी नॉलेजेबल वीडियो यदि भविष्य में आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।